हलो दोस्तो नमस्कार सौगात है अप सब का टेक्निकल विश्वाई यूटूब चैनल पर दोस्तो एपल ने फाइनल नियूटूबर्स लाउंच करते है एपल सब्सक्राइब चैनल पर दोस्तो अगर बात करें इसके डिस्पेली के साइज के जो आपर इस्पेली के साइज मिलने वाली है वो 4.7 इंच का IPS अज़ि डिस्पेली मिलने वाला है जोसतो एपल ने खुट कहे एपल 8 का ही कॉपी डिस्पेली रखा है इसमें आपल ऐसी टॉनिट बात के다 करें DC अधितर की तुछ इसकी ओपने 서मी ने वावाला और ह recant summary से YT जो कि एपल आइफुन 11ड़ी वी different तो कि वर्ट का सबसे आपरफूल प्रोसे से जो कि सैबन नायो मेटर पे से अगर बात करें की कैमरा की तो है पर आपको जो कैमरा मिलने वाला है रियर कैमरा वो 12 मेगा पिक्सल के साथ और अगर बात करूं दोस्तों कोई भी कमपानी अगर फोन को लांच करते है चाहे वो ओपो है वी वो है रियल्मी है चो वो जो कि पिक्सल को बढ़ा देती है मेगा पिक्सल को बढ़ा देती है लेकिन अगर बात करें कि एपल और जो कि गुगल पिक्सल ये कोई पिक्सल का खेल नहीं खेलती है ये कोई भी फोन को लांच करता है तो वो इंप्रोमेंट करकी लांच करता है जैसे कि दूसरे कमपनी को धूल चटा देती है जो कि उनका ऐ एपल एड का न्यूव एडिशन भी कह सकते हो और या फिर आप आप एपल एड का टू भी कह सकते हो क्योंकि 2016 में एपल एसी लॉँच हुआ था जो कि एपल फाइब एस का यी कॉपी था बिलकुल और यह भी आपका जो एपल जो लॉँच किया है एपल एसी टॉंटी लगे अगर बात करें कि फैस आड़ी की तो आपको हैसी आड़ी का कोई option नहीं मिलता है है और यह परने परणार का support भी नहीं मिलता है हाला कि इसमें आपको 12-4 दिन का support मिल जाता है तो यह option बहुत ही अच्छा रखा है जो कि Apple ने अगर बात करें कि यहाँ पर camera performance की तो camera performance बहुत ही लाजबाब होने वाला है क्योंकि आप यहाँ पर जो कि 4K के video भी shoot कर सकते हैं वो भी 16 FPS पर तो दोस्तों यहाँ पर जो कि जो camera जो कि अपल ऐसी जो आने वाला है 2020 जो कि इंडिया में भी आने वाला है इंडिया में जो कि lockdown हट जाएगा उसके बाद आपको यह मिल जाएगा अबलेवल हो जाएगा अपल इस्टोर पे और अगर बात करें EOS में यह launch हो चुका है अगर इसके बात करें इसकी price की तो price इसकी अलग-अलग variant के अलग-अलग price है तो EOS में जो कि 400 डॉलर से यह शुरू हो है जो कि base variant जो कि 64 GB का variant है अगर बात करें तो इंडियान में जो price रखी गई है तो price के बारे में बात करेंगे तो इसकी बात कर लें इसकी battery की तो इहां पर battery की कोई confirm नहीं हो कि कितने MS की battery मिलने वाली है आपको अगर बात करें istediás की RAM की तो अभी RAM का कोई इसका information नहीं है कितना GB का weeds का अगर RAM मिलने वाला है तो अग बात कर लेते हैं प्राइस की तो इंडिया में जो की प्राइस की रखी गई है वो रखी गई है 22,500 रूपई और अगर कनवेट करें 400 डॉलर की तो अगर यूसमेट करते हैं तो लगभग 30,000 रूपई बैठता है तो यहाँ पर देखा जाए तो 10,000 का अगर 100% जेश्टे निकालोगे तो यहाँ पर 600 रूपई बनता है लगभग तो यहाँ पर दिखा जाए तो 12,500 रूपई जादा हो जाता है और एपल वाले को शरम करो यार लोगडाउन में लोग ऐसी परिशान है और आप जो चार्ज कर रहे हो जो की यहाँ पर कुछ प्राइज जादा है और एपल जो की यहाँ पर जो की कॉम्पेक्ट होने यह जो 4.7 इंस का जो डिस्पेले वो एक्टम कॉम्पेक्ट है हाथ में एक्टम अच्छे तारा बैठता है और जो की एक हास से आप सब कुछ काम कर सकते हो लेकिन आप अगर बात क है कि उन्होंने 500,000,000 जो की फोन बेच चुका है इसी डिस्पेले के साइज में 4.7 इंच का डिस्पेले के साइज में आप जितने भी फोन देखोंगे जो इसके बाद यह फोन ज्यादा ही अधिकतर लोग परसेस करते है क्योंकि इसका डिस्पेले साइज है बहुत अच्छ शेयर करना अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरू जरू सस्क्राइब करकर रखना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आता रहता हूं दोस्तों आज के लिए बस मिलते किसे अगले ने वीडियो के साथ तब तक लिए जैहिन बंदे मातरम